नमस्ते गाइस, मेरा नाम है अभिमन्यु, स्वागत है आप सभी का speakurbanenglish में। दोस्तों लाइफ में हमें बहुत बार इन तरीकों के सेंटेंसेस का यूज़ करना पड़ता है। जैसा कि अगर मैं कहूँ तुम बहुत दूर दूर रहने लगे हो, वो बहुत दूर दूर रहती है मुझसे, दूर क्यों रहने लगे हो तुम मुझसे, तुम मेरे से दूर दूर क्यों रहते हो। तो दोस्तों ये दूर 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 हम अपनी डेली कन्वर्सेशन में बहुत बार इस्तेमाल करते हैं। तो आज के वीडियो में दोस्तों यही सीखेंगे इन तरीकों के सेंटेंसेस को इंग्लिश में किस रूल के अकॉर्डिंग फॉर्म किया जाता है और फिर आप उन्हें अपनी डेली कन्वर्सेशन में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है गाइस उन स्टूडेंट्स के लिए जो एक अच्छा एडवांस इंग्लिश स्ट्रक्चर फॉर्मेशन सीखना चाहते हैं। तो आइए गाइस शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इन तरीकों के सेंटेंसेस में देखिए दोस्तों, सबसे पहली चीज़ जो आपको ध्यान रखनी होती है वो ये कि दूर दूर के लिए, दूर दूर रहने के लिए, दूर दूर के लिए आप यूज़ करते हो stay far and wide, stay far and wide या फिर लिव फार एंड वाइड। दोस्तों किसी भी फ्रेज का आप यूज़ कर सकते हो, दोनों का मतलब सेम ही होता है। दोस्तों ध्यान रखिएगा, दूर दूर, दो बार दूर आ रहा है इसलिए हम इस फ्रेज का यूज़ कर रहे हैं। अगर एक बार दूर आता है तो हम क्या लिखते हैं, अवे, हम यूज़ करते हैं अवे का अगर एक बार दूर आता है। बट यहाँ पे दो बार आ रहा है तो इसलिए हम स्टे फार एंड वाइड या लिव फार एंड वाइड का यूज़ करेंगे। ठीक है, अब रूल देखिएगा, बहुत ही सिंपल सा रूल है। सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद स्टे फार एंड वाइड आएगा या लिव फार एंड वाइड, जो भी आपका मन हो, और फिर उसके बाद फ्रॉम और लास्ट में ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट वो है जिससे दूर रहने की बात हो रही है। ठीक है, तो वो तो या तो नाउन होगा या प्रोनाउन नहीं होगा। ठीक है, अब दो चीज़ दोस्तों ध्यान रखिएगा, हेल्पिंग वर्ब अगर टेंस के अकॉर्डिंग आएगी तो ही लगाएंगे, अदरवाइज नहीं लगाएंगे। ठीक है, और स्टे एंड लिव ये क्या है, दोनों वर्ब्स हैं, वर्ब्स हैं, क्रिया है, तो इनकी फॉर्म चेंज हो सकती है टेंस के अकॉर्डिंग। ठीक है, ध्यान रखिएगा, एग्जाम्पल से समझेंगे। दूर दूर रहने लगे हो, क्या बात है, दूर दूर रहने लगे हो, क्या बात है। You have started staying far and wide, what's the matter. You have started staying far and wide, what's the matter. या फिर आप क्या कह सकते हो, you have started living far and wide, what's the matter, कुछ भी लिख सकते हो। ठीक है, मैं तुमसे दूर दूर नहीं रहना चाहता, मैं तुमसे दूर दूर नहीं रहना चाहता, तो आप क्या लिख सकते हो, I don't want to stay far and wide from you, I don't want to stay far and wide from you, I don't want to live far and wide from you. Very simple. वो मुझसे दूर दूर रहा करती थी, वो मुझसे दूर दूर रहा करती थी। She used to live far and wide from me, she used to live far and wide from me, या फिर क्या लिख सकते हो, she used to stay far and wide from me. ठीक है दोस्तों, तुम हमेशा हमसे दूर दूर रहते हो, तुम हमेशा हमसे दूर दूर रहते हो।
You always stay far and wide from us. You always stay far and wide from us. You always live far and wide from us. तो ये था गाइस हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने सीखा दूर दूर रहने वाले जो सेंटेंसेस होते हैं जिनका हम इस्तेमाल डेली कन्वर्सेशन में बहुत ज़्यादा करते हैं, उनको आप इंग्लिश में किस रूल के अकॉर्डिंग फॉर्म कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपने इस वीडियो से भी कुछ ना कुछ ज़रूर सीखा ही होगा। तो मिलते हैं गाइस अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।